तो आज की हमारी इस ओनलाइन क्लास में हम बात करने जा रहे हैं आपके साथ करता है कि करता है देटा चेंज होने पे अपने आपको आपनी फॉर्मेटिंग को चेंज कर लेता है, फॉर्मेटिंग को अपलाई, इस्ट अपलाई कर देता है, तो ए छीज़े हमें 80 जागा यूजफुल होती है, तो मैं अपनी कम्प्यूटर स्थीन आपको दे रहा हूँ, और सुनी जी क्ल ही इस अरभी तो नहीं है, जिन एक में अपनी कम्प्यूटर स्क्रीन आपको दे रहा हूँ, तो जैसे कि हमने बताया, आपको की कंदीशन फॉर्मेटिंग होता है, डेता को फॉर्मिट करता है, वो भी कंदीशन को, तो मैं ये काम करता हूँ, फुरा सा देटा लेता हूं, Unformatted data, यह को formatted है, इसी को select करेंगे मैं करता हूँ Unformatted data. Paste value हाँ, और इसमें हम date के बारे नहीं जाना होगा. तो अब जो से कि मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो greater than 50 है, उसको highlight करना, quantity. greater than 50, तो अब जिसे कि normal formatting में आपने इसको select किया और format कर दिया, तो इस formatting को इसके कोई मतलम नहीं है, कि इसके क्या type किया हुआ है, कोई मतलम नहीं है, ओके, अब यह change होता है, तो अपने आपको change नहीं करेंगा, लेकि इसी की में हम चाहते हैं कि हमारा format करने से पहले, आप पहले data को select करेंगे, यहाँ रखेंगे, हेडिंग को select करेंगे, तो हेडिंग भी color हो जाएगा, तो इसमें कई सारे category है, पहला category है, highlight sales rules, highlight, sales, rules, किसी को हम आज देखते हैं, उसमें सबसे पहला है greater than, किसी particular number को से बड़ा, तो अजिसमें जैसे greater than पे click किया, आपने देखा कि greater than आ गया, यहाँ पे हमारा 50 आ गया, 50 इसमें by default इसका average जो था 50 ओ ले लिया हुगा है, बट यहाँ आप change कर सकते हैं, तो मैं greater than 60 चाहता हूँ, 60 से उत्वाल इस number ते और इसकी highlighted, लेकिन एक default format ते, default color या जो भी background मगरा है हो, इसमें इसको जब drop down करेंगे, तो इसमें कई तारे और color मिलेगी, जिसे की yellow, जिसे की green, जिसे जिसे की right, red light speed, या फिर text color, red text, red border, लेकिन यहाँ हुआ पाद एक custom formatting है, custom formatting के use कब करते हैं, जब मुझे इसमें से कुछ नहीं चाहिए होगा, इसमें से कुछ नहीं चाहिए होगा, तब, custom formatting के जाते हैं, और यह अपने आपको format करते हैं, इसमें से मुझे planer format चाहिए, तो select कर लिया, and okay, और यहाँ देखिए, आपने सामने result हाई, okay, मैं तो sketch करता हूँ, इसमें आपका है, less than, किसी number से छोटा, between, किसी दो number की 20 की value, इसमें सिर्फ हम यहीं दे सकते हैं, इसमें number को दे सकते हैं, greater than less than between में हम number दे सकते हैं, date and time, जैसे कि मान लेजे मैं चाहता हूँ कि 5 September से उसके पाले date highlighted हो जाए, तो greater than यहां हम देंगे 5 September, तो 5 September से उसके उपी से date आप, इसमें हाइलाइट कर दिया, तो हम greater than, less than, between में क्या देंगे, number, date and time, यहां को text नहीं दे सकते, हम ऐसा ही किसे greater than euro, ऐसा नहीं किसे, हम इसमें number, date and time में देना होगा, equal to जो होता हो, exact till well होता है, इसमें आप कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि मैंने equal to कर दिया, add to, अब जहां-जहां add to, exact add to, उसको highlight करेगा, यहां माल देंगे मुझे highlight करना है, euro, तो यहां फिर हमने बोल दिया, greater than, euro, अच्छा, यू छू लिया, zero, यह exact cell value को highlight करता है, चाहां number हो, चाहां text हो, या date हो, आप date भी करते हैं, तो इसकी equal to, मैं आज की date करता हूँ, minus left, left, highlight हो गया? समझ आगया आपको सर, सुदिल जी? मैं जी जी सार, आ रहा है, बीच में connection हो गया था, हाँ आ रहा है, इसे get less than between, किनो समझ में आगया आपको? हाँ, अब इसमें आपके, इक्वल टूमिक का होगा है, अब अगला आपको समझ में आपको हाँ, तेक्ट ने जी से equal to में क्या होगा है, कि exact होना चाहिए, अब जैसे यहां पर देखिए, North America और South America है, मुझे अमेरिका को हाइलाइट करना है, चीक है, अमेरिका को हाइलाइट करना है, तो अगल मैं equal to करता हूँ North America, तो North America हाइलाइट होगा, इकल to South America, तो South America हाइलाइट होगा, मैं चाहता हूँ किसमें अमेरिका हो, वो हाइलाइट देखिए, उसके लिए हमारे पास आपका है, टेक्स दैट कंदेब, टेक्स दैट कंदेब में देखेंगे, यहां से आपको अमेरिका वोज किसी के सांस, चाहे हो आगे हो, चाहे हो पीछे हो, या बीच में हो, वो हाइलाइट कर देगा हूँ, तो हाइलाइट के जो कलर है, वो कलर आप यहां से अपने अपकोरडिंग चूंज कर सकते हैं, ओके अब बाप करते हैं देश आफ मेरफ नी तसे मैंने बुला कि अब आप इपल टू कर दिया आज की देश की यहां आज की देश बूरेट आपको कि यहां यहां सोशल भाई बाद से कि यह आज की देश नहीं कशन में ओपन करोंगा तब कल भी 10 स्टमर भी हाइलाइट होगा अब मैं यहन पर यह चाहता हुँ कि जब हम date को हाइलाइट करें हम सिस्टम date हाइलाइट और मैं अपने आप को हाइलाइट हे और जैसे हमाना date चेंज अब न zwr के हो अपने अपको तो चेंज कर लए तो कैसे होगा इसके लिए हमें देट ओफरिंग इस्तमाल करना होगा देट ओफरिंग यह बताता है कि इस्टा डेट कल की देट हैलाइट हो जाएगी तुडे आज की देट तुमोरो कल की देट इस्तमाल आप कर सकते है यह आटमाइटिक शिस्टम देट का ठिक कर लेता है और बारे आती है डूब्लिकेट वैल, जिसे मुझे एक पर्टिक्रल लोकेशन में पता करना है कि कोलता नंबर मोर दान वन टाइम है, उसके लिए डूब्लिकेट का इसके माल करते हैं, डूब्लिकेट, तो मोर दान वन टाइम है उसको अलग मैं को सुझाथा हूँ, जैसे मांग दीजी कि मैं यहाँ आप एकाउंट नंबर हूँ और मैं चाहता हूँ कि यह सिक एकाउंट नंबर लिखे मुझे पता सुझाए तो उस केस में यहाँ हम विद्विकेट डिवैल्लो को सेलेक्ट करते है यह एक अब जैसे वन टाइप किया तो वन आया आया आप न जहां नंबर हो सारे नंबर हाइलाइट हुझाते हैं आपका जुलिकेट वैल्लिकेट में एक और था यूनिक आपने जॉबड़ नहीं किया होगा मैं जॉबड़ जो जाता हूं आपको यूनिक मतलब क्या हुआ है जो ऐसा नंबर जो एक बार या अब इसका इसमाब हम लोगा टार्गेट पुरानी होता तो हम लोग पहले है दिखाते हैं कि हमारे कौन से दिलर है जिसने अभी तक फिस एक बार ही ओरड किया इस महीने तो यहां यूनिक हम लोग लेते हैं तो यहां यूनिक हम लोग लेते हैं हमारा हाईलाइट रूश्म में आपको अपको यह सब्सक्राइब आपको हमारे जिसने से मुझे तॉप 10 हाईलाइट करना है तॉप 10 मुझे भी नंबर से कि इसका सब्सक्राइब नंबर तो तॉप 10 नंबर के लिए यहां तरह में सेलेक्ट कर लिए और 10 के जगह पे हम यहां पे 50 60 भी कर सकते हैं तॉप 100 भी कर सकते हैं तो जो नंबर उसकी सिक्वेश में आ रहा है तो तॉप 10 के हाईलाइट करनेगा लेकिन अगर रिपिटेट है इसके दो बार तो दोनों हाईलाइट करनेगा यहां पर यहां कर ने पास बॉटम तयंसे हाईट लोएट करता है कि इसमें आपको आगे इसके लिए आपको समझना होगा परसिंटाइल का फॉर्मॉला आप परसिंटाइल का फॉर्मॉला समझते हैं तो इसको समझपाएं उसके बाद आता है अब कभी इसको आपको समझते हैं कि अच्छा तेल किया है। और कोई benchmark define हो कि target define हो कि 60 target होना चाहिए, जो 60 से उपर है उसको highlight कर देगा बट कुछ ऐसा define ही नहीं है, हम निखालेंगे average, कि स्कूटर से लेका average क्या है, और average से उपर हो वाला is as good, और average से lower वाला है, बना कि यहां अभाव average, अपने आप average कर लेगा, अगर number चेंज होता है, average चेंज होता है, अपने आपको चेंज कर लेगा, ऐसे हमारे सामने आता है, below average, तो average में छोटा, उसके पार इसमें आता है, आपका data bar, data bar में इसमें मुझे पता करना है कि यहां हम लोग डेटा बार क्या है, तो बार बता देता है कि जिसका सबसे बड़ा बार है, तो एंसका मतलब है, उसका highest है, middest है, lowest है, आप इसनी compare कर सकते है, तो अलग अलग, अगर मैं इसको अलग सीपर होता हूँ आप, आपको यहां पर देखे, अब मैं इसको select कर लिया, select करने के बार देखे, बार हमने लगाया, जैसे मेरा बार बर रहा है, नम्बर बर रहा है, इसे बार भी increase हो रहा है, इसके बार आता है, color scale, color scale भी same indicate करता है, जैसे इसको select कर लिया, यह हो गया, red to green, red, yellow, green, red, yellow, highest green होगा, middle yellow होगा, and lowest green होगा, जो सबसे ज़्यादा green होगा, सबसे ज़्यादा highest है, जो सबसे ज़्यादा rate भी कर रहा है, वो सबसे ज़्यादा lowest होगा, और यह बाकि भी color, अलाला color होगा, बाकि सबसे चेंग, अगर आपको exact बताना है, तो यह आप icon लगा किसे, lower, middle, upper, इसमाल कर सकते हैं, इसमाल कर सकते हैं, इसमाल कर सकते हैं, इसमें अगर आप माले ले लिया, लेकि मुझे आपको red, green, yellow नहीं चाहिए, तो आप manage rule के जाहिए, इसमें double click कीजिए, और यहाँ सबसे तीनों color चेंग कर दीजिए, इसमें मैं green के जवाब पर करा देता होगा, तो अभी हमने जो है, mostly you जोडने वाले functions आपके साथ discuss कर लिए, ठीक है, और मुझे आपका mail भी मिला है, सुनी जी, आपने जो custom formatting में mail की है, वो मिला है मुझे, मैं इसको देखा, आपने किया जो है लेकिन effort नहीं लगाया, आपस effort लगाना चाहिए, ठीक है? जो आपने बटाया था, उस ही किया जो आपने पचाया था, उस ही के practice की है, मैंने आफको क्या बोला था कि 10 एंपल ऐसे दिश्ट करें और नया निए पटाएं नहों आपको मैँने बता कि आफकी है पता पर आफके पता चली है लेकिन इसके इसन परने जहिए रिसार्ट करके कुछ और नया एक्जामपल लिगा लेगे तो आज हमने कंदीशनल फॉर्मटिंग के बारे में डिसकर्स की कल की क्लास में हम आपके साथ बात कित करेंगे एडवांस कंदीशनल फॉर्मटिंग के इंटाइं कर सेंटाइम ओके बाई